नमस्कार, आज हम बनाएंगे dahi vada। Dahi vada हर जगह मिलता है और हर स्टेट में थोड़ा सा इसका टेस्ट डिफरेंट होता है और अलग तरीके से बनाया जाता है। आज हम दो तरीके से दही वड़े बनाएंगे, साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन स्टाइल में। जिस तरीके से हमारे घर में बनता है वो रेसिपी आपको दिखाएंगे। शुरू करते हैं। आधा कप हमने लिया उड़द। उड़द को चार घंटे पानी में भिगो लिया है। ये होल उड़द है, छिलका उतरा हुआ, उड़द की दाल नहीं ली है हमने। उड़द को हमने धो लिया था, फिर पानी में भिगोया था। अब हम इसका पानी निकाल देंगे और इसको पीसेंगे। उड़द काफ़ी पानी एब्जॉर्ब कर लेता है तो इसे पीसने में पानी की ज़रूरत नहीं लगती। अगर आपको फिर भी पीसने में दिक्कत हो तो एक या दो चम्मच ही पानी ऐड करें। इसका हमको एक थिक बैटर बनाकर तैयार करना है इस तरीके का। अगर बैटर लूज़ हो गया तो बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब करेगी फ्राई होते वक्त। अब हम बैटर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, बैटर अभी हमने पानी में डाला तो ये तले में जाकर बैठ गया है। तो हमें बैटर को लाइट करना है, इसमें हवा भरना है। तो इस तरीके से हम पाँच मिनट तक इसे हाथ से बीट करेंगे। इससे क्या होगा कि बैटर के अंदर हवा भर जाएगा और बैटर हल्का हो जाएगा और बहुत ही सॉफ्ट वड़े बनेंगे। पाँच मिनट हो गया, बैटर चेक कर लेते हैं। आपको तब तक बीट करना है जब तक कि आप बैटर पानी में डालें और बैटर फ्लोट ना हो। देखिए अभी फ्लोट हो रहा है, जब तक आपका बैटर फ्लोट नहीं होगा तब तक बैटर तैयार नहीं है। अब बैटर को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं क्योंकि दो स्टाइल में दही वड़े बन रहे हैं। पहले साउथ इंडियन स्टाइल का हम बनाते हैं। उसके लिए हम आधा टीस्पून लेंगे जीरा, आधा टीस्पून हम लेंगे कुटी हुई काली मिर्च। पीसना नहीं है, बस काली मिर्च को कूट लेना है हमें थोड़ा सा। थोड़े से हम ले लेंगे इसमें कड़ी पत्ते, यानी पाँच छः कड़ी पत्तों को बारीक काट कर डाल लेंगे। आप इसमें नारियल भी बारीक काट कर डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। एक हरी मिर्च भी बारीक काट कर डाल लेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बैटर तैयार है। थोड़ा सा और ऐड कर लेते हैं, प्रपोर्शन कम ज़्यादा लग रहा था। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। इसे और हमें रेस्ट नहीं करना, हम डायरेक्ट इससे वड़े बनाना शुरू कर सकते हैं। हम ये दूसरा बैटर बाद में बनाएंगे। तो पहले हम साउथ इंडियन वड़े बनाकर आपको दिखा देते हैं। इसके लिए हम तेल गरम होने रखेंगे। तेल को गरम करके गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है। मीडियम गरम में ही हम इसे तलेंगे। हाथ को पानी से भिगो लेंगे और इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा बैटर छोड़ेंगे वड़े बनाकर। आप होल वाले वड़े भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से भी बना सकते हैं, ये आसान हो जाता है बनाना। मीडियम फ्लेम में हम इसे तलेंगे जब तक कि अच्छा ब्राउन कलर का ना हो जाए। पाँच सात मिनट लग जाएगा एक बैच होने में। तब तक हम पानी तैयार कर लेते हैं। गर्म पानी हमें चाहिए। जब हमारा वड़ा पक जाएगा तो उसे हम डायरेक्टली टिश्यू पेपर में नहीं निकालेंगे, पानी में निकालेंगे। पानी में निकाल के रखना होता है, फिर वो पानी एब्जॉर्ब करता है, उसके बाद ही दही वड़े बनते हैं।
तो ये देखिए हमारा वड़ा बढ़िया तल गया है, इसको हम पानी में निकाल देते हैं और इसको अब हमें रखना है आधे घंटे के लिए इसी तरीके से पानी में, उसके बाद दही बड़े बनेंगे। दही तैयार कर लेते हैं हम तब तक। तो आधा कप के आसपास हमने दही लिया है, गाढ़ी दही है तो इसको अच्छे से चम्मच से बीट करके हम स्मूथ कर लेंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। दही हमें थोड़ी पतली रखनी है तो थोड़ा सा आप इसमें पानी मिलाकर डाइल्यूट कर सकते हैं, क्योंकि दही गाढ़ी रही तो वड़े एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। ये देखिए आधा घंटा हो गया है, अब हम वड़ों से पानी निकाल लेते हैं। आप हाथ से इस तरीके से दबा के निकाल सकते हैं या चम्मच की सहायता से इस तरीके से भी पानी निकाल सकते हैं। बस ध्यान रहे वड़े टूटे ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा नाजुक हो जाते हैं पानी में जाने के बाद। वड़ों से अच्छे से हमें पानी निकालना ज़रूरी है, नहीं तो ये दही एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। ये देखिए दही की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, थोड़ी लिक्विडी रनी। तो दही से अच्छे से हम वड़ों को कोट कर लेंगे और उसके बाद छौंक लगाएंगे। तो आधा टेबलस्पून हमने कुकिंग ऑयल लिया है। तेल को गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही आधा टीस्पून डाल लेंगे हम इसमें सरसों का दाना और आधा टीस्पून ही हम इसमें डाल लेंगे ज़ीरा। इन्हें चटकने देंगे और करीबन वन फोर्थ टीस्पून हम इसमें हींग डाल लेंगे। अब हम एक लाल मिर्च को तोड़कर इसमें डाल लेंगे। ये हमारा तड़का तैयार हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा रोस्ट करेंगे 20-30 सेकेंड, उसके बाद तड़का हम दही वड़े के ऊपर डाल देंगे। दही वड़ों को ऊपर से गार्निश करने के लिए हम इसमें बूंदी डालते हैं, तो आप नमकीन या तीखी कोई भी बूंदी डाल सकते हैं। और ये साउथ इंडियन स्टाइल के दही वड़े बनकर तैयार हैं। तो चलिए अब हम दूसरा dahi vada बनाते हैं जो कि नॉर्थ इंडियन स्टाइल का है। बैटर में थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ अदरक डाल लेंगे और आधा टीस्पून हम डाल लेंगे ज़ीरा। बस इतना ही मसाला डलेगा इसमें। थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से बैटर में मिला के हम वड़े तलना शुरू करेंगे। तो पहले जैसे हमने किया था उसी तरीके से वड़ों को तलना है। थोड़ा सा बैटर डालकर तेल चेक कर लेते हैं। बैटर ऊपर आ गया है। उंगलियों को गीला कर कर हम इसमें वड़े छोड़ेंगे। अगर आपको लगे कि तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए लो रख लें और अगर तेल ठंडा लग रहा है तो गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए हाई कर लें। हमें इसमें मीडियम टेम्परेचर ही मेंटेन करके रखना है। वड़ों को अलटते पलटते हुए हम तल लेंगे। जब तक हमारे वड़े तैयार होते हैं हम पानी बना लेते हैं। हम एक बोल लेंगे और उसमें थोड़ा सा गर्म पानी ले लेंगे, करीबन एक कप के जितना। गर्म पानी में हमें डालना है हींग, तो एक चौथाई टीस्पून हम इसमें हींग डाल लेंगे, हींग का पाउडर डालेंगे। आधा टीस्पून डालेंगे नमक और एक चौथाई टीस्पून इसमें डाल लेंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। बस इनको मिलाकर हम रख देंगे और जब हमारे वड़े अच्छे से तलकर तैयार होंगे उन्हें डायरेक्टली हमें इस मसाले वाले पानी में डालना है। देखिए वड़े अच्छे तल गए हैं, ब्राउन हो गए हैं। अब पानी में डाल लेते हैं। पानी में वड़ों को हम 30 मिनट तक रखेंगे और उसके बाद दही वड़े बनाएंगे।
देखिए तीस मिनट हो गया, बढ़िया फूल चुके हैं वड़े। वड़ों से पानी स्क्वीज़ कर लेंगे और जितना आपको खाना है उतना डिश में सर्व करेंगे। वड़े हमने छोटे छोटे बनाए हैं ताकि हमें तलने में भी आसानी हो, कढ़ाई भी छोटी थी इसीलिए। दही तैयार कर लेते हैं। दही में हम दो से तीन टीस्पून डाल लेंगे चीनी। ये वही दही है जो पहले हमने यूज़ किया था, तो नमक इसमें ऑलरेडी डला हुआ है। अगर फ्रेश दही ले रहे हैं तो नमक और चीनी दोनों डालें। दही हमारी पतली होनी चाहिए इस तरीके से। दही से अच्छे से हम वड़ों को कोट करेंगे। दही अगर आपने गाढ़ी रखी तो क्या होगा कि वड़े दही को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। तो वड़ों के ढकने तक हम दही डाल लेंगे और अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम थोड़ा सा काला नमक डाल लेंगे इसमें। उसके बाद हम डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। तो हमने जीरे को अच्छे से भून कर तवे पे और हमाम दस्ते में कूट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च का पाउडर, जिससे कि दिखने में बहुत सुंदर लगेंगे। थोड़ी सी सौंठ की चटनी डाल देते हैं। ये इमली और गुड़ की चटनी है। इसे फ्रिज में रखा हुआ था इसलिए ये चटनी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। आप इसमें चाहे तो हरी चटनी भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसमें डालेंगे अदरक की लच्छियाँ, यानी कि जिंजर के जूलियंस। ये गार्निशिंग के लिए है। आप इसमें अनार के दाने भी डाल सकते हैं या हरे धनिए की पत्तियां भी डाल सकते हैं। और ये भी तैयार हो गया है। तो देखिए, साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन दोनों तरीके का dahi vada तैयार हो गया है। दोनों का टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो आप इन दोनों रेसिपीज़ को घर में बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए।